कहते हैं यह कंप्यूटर का यूग है कंप्यूटर ने हमारी जिन्दगी में अनेक बदलाव लाए है एक तरफ हमारी जिन्दगी सुविधाओं से भर गई है वहीं दूसरी तरफ हमारे काम करने का धंग भी बदल गया है अब तो हर चीज कंप्यूटर के जरीए हो जाती है यानि हम किसी भी ख्शेत्र में काम क्यों न करें कंप्यूटर के सामने हम घंटों बैठे रहते नतीजा आधुली जीवन की बिड़ाये जैसे कमरदर्थ इसके कारण कहीं है लेकिन इस विमारी से बचने का और मुक्ती पाने का सबसे असरदार तरीका है योग बस फालो कीचे कुछ सिंपल और लाइट कसरते हमारे इस मॉडियूल के जरिए बैक एक इस बिमारी के कारण अनेक हैं जैसे तनाव पूंड काम इमोशनल प्राब्लम्स जिससे मसल क्रैंपिंग होता है ज्यादा वजन उठाना वजन ज्यादा होना शरीर का पिछला भाग मसल्स, हड्डियों वह एलास्टिक टिश्यू का मिला जुला रूप है और शरीर में बहुत महत्वकूर्ण है बैक बोन शरीर को एक प्रोटेक्टिव सपोर्ट प्रदान करती है और स्पाइनल कॉलम और उसके भीतर मौजूद स्पाइनल नर्व्स को सुरक्षा देता है स्पाइन 24 हड्डियों से मिल कर बनती है जो के एक दूसरे के उपर स्थित होती है प्रत्येक हड्डियों के बीच काटिलेज की बनी लचीली इंटरवर्टिवर्डियों डिस्क होती है जो के इन्हें दबाव वद्धक्य से बचाती है कवी कबार डिस्क अपनी जगा से खिसकने से स्लिप डिस्क की परेशानी पैदा होती है जिस वज़े से जांगों तथा पैर में तकलीफ होती है बैकेक के अन्य कारण है बैठने और चलने की आदतें खाने की गलत आदतें और व्यायाम न करना या शारिरिक कश्ट बहुत ज्यादा नर्म बिस्तर पर सोने से या गलत तरीके से सोने से भी बैकेक होता है योग आपकी पीठ की मसल्स को मजबूत बनाता है जीड की हड़ी को मजबूत और लेचीला बनाता है इसका इलाज सिर्फ योग है जो आपकी प्रकृती को समझता है एवं आपकी देख भाल करता है